नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mukulstudy में। दोस्तों ये CSAT सीरीज चल रही है, आज सातवां दिन है। इससे पहले मैंने छः वीडियो अपलोड कर दिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। ओके, तो दोस्तों इसमें देखिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है आईएएस और पीसीएस एग्ज़ाम का। ओके, तो मैं बताऊंगा किस ईयर का क्वेश्चन है और हम लोग क्वेश्चन करेंगे। ओके, देखिए पांच क्वेश्चन डेली डेली चलेगा, ठीक है, पांच क्वेश्चन डेली चलेगा। धीरे धीरे क्वेश्चन की क्वेश्चनों की संख्या बढ़ेगी। ओके, तो आपको क्या करना है, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ओके, आपका जो भी ग्रुप हो सब में। ओके, चलिए देखिए पहला क्वेश्चन है, 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी चल रही है। 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी चल रही है। उसे 132 मीटर लंबे पुल को पार करने में पार करने में लगने वाला समय है, समय टाइम पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, रेलगाड़ी की लंबाई है 110 मीटर और पुल की लंबाई कितनी है 132 मीटर। इस दोनों को जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा 242 मीटर। ओके, टोटल। रेलगाड़ी की चाल कितनी है 36 किलोमीटर। तो देखिए सेकंड में, यहाँ देखिए ऑप्शन सभी सेकंड में है ना, तो इसको आप मीटर प्रति सेकंड में बदल लीजिएगा। तो 36 को कितने से गुणा करेंगे, 36 गुणे पाँच बटा अट्ठारह, ठीक है। देखिए जब भी मीटर प्रति सेकंड यानी कि सेकंड में चेंज करना होता है, ठीक है, तो हमेशा पाँच ऊपर रहेगा, अठारह नीचे। यही किलोमीटर में चेंज करेंगे तो अठारह बटा पाँच। ओके, देखिए अठारह दूनी का छत्तीस, दो पच्चीस दस, तो दस मीटर प्रति सेकंड आ गया। ये क्या हो गई, ये चाल हो गई, ये चाल हो गई, ये दूरी हो गई, ठीक है। ये क्या हो गई, दूरी। समय पूछ रहा है, समय का फार्मूला लगा दीजिए, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। तो दूरी बट्टा चाल, दूरी कितनी है 242 मीटर अपॉन 10, ठीक है। तो कितना आ गया चौबीस दशमलव दो मीटर, चौबीस दशमलव दो लगेगा सेकेंड। ओके, सेकेंड में आएगा ना, चौबीस दशमलव दो सेकेंड, ऑप्शन नंबर बी सही है। ओके, तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन होगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
देखिए दूसरा क्वेश्चन है, ए बट्टा तीन बी बट्टा फोर सी बट्टा seven A plus B plus C upon C का मान बताइए, ठीक है। तो देखिए इसमें दोस्तों मान लीजिए मान लीजिए A by three B by four और सी बाई सेवन बराबर मान लीजिए आप एक्स, क्या मान लीजिए एक्स मान लीजिए। तो देखिए यहाँ से यहाँ से ए थ्री थ्री है, थ्री का मल्टीप्लाई इसमें फिर चार का फिर सेवन का, तो ए बराबर थ्री एक्स बी बराबर फोर एक्स, ये फोर है मल्टीप्लाई हो जाए, फिर सेवन एक्स सी बराबर सेवन एक्स, ठीक है। तो A plus B plus C का मान होगा, तो A plus B plus C बटा सी है, तो सबका मान रख दीजिए। ए का मान three x four x seven x, C का मान कितना है सेवन एक्स, ठीक है। Three x plus four x plus seven x upon seven x. जब ऐड करेंगे दोस्तों चार तीन सात चार ग्यारह बट्टा एक्स, चार तीन सात सात सौ चौदह होगा, यहाँ क्या हो जाएगा चौदह, चौदह x upon seven x, x x cut गया सात दूनी का चौदह दो, तो मान कितना आ जाएगा दो आ जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर बी सही है। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। तो दोस्तों ये देखिए ये भी है जो ये क्वेश्चन 2016 का, इससे पहले जो कि हम लोग 2016 पीसीएस का क्वेश्चन है ये। ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखिए तीसरा क्वेश्चन कह रहा है यदि ए की मासिक आय बी की मासिक आय से 40% अधिक हो तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है। तो दोस्तों ऐसा क्वेश्चन बहुत ही पूछता है। ओके, तो प्रतिशत कम है ना, तो इसमें देखिए फार्मूला एक होता है, इसका यूनिवर्सल फार्मूला है, इसको याद रखिएगा, आर अपान सौ प्लस आर गुणे सौ। कम पूछ रहा है ना इसलिए यहाँ पे प्लस हो जा रहा है, अगर अधिक पूछता तो माइनस कर देते। सौ परसेंटेज आर की जगह क्या रख दीजिए आप, तो यहाँ पे आर की जगह क्या रख दीजिए चालीस रख दीजिए, ठीक है। आर की जगह यहाँ यहाँ चालीस रख दीजिए। चलिए रखते हैं चालीस अपान सौ प्लस चालीस गुणे सौ, ठीक है, चालीस अपान एक सौ चालीस गुणे सौ, जीरो जीरो कट गया, ठीक है। दो दूनी का चार, दो सत्ते चौदह, दो का मल्टीप्लाई सौ में दो सौ बट्टा आपका क्या आ गया सात आ गया। तो इससे भाग देंगे दो सत्ते, हाँ दो सात दूनी का चौदह, दो फिर आपका आ जाएगा यहाँ पे छः, ठीक है, सात आठ है छप्पन, यानी कि अट्ठाईस। और दशमलव में जाएगा तो देखिए एक ही है यहाँ पे, दशमलव जब जा रहा है तो ये वाला ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसको जब आप सॉल्व करेंगे अट्ठाईस सही चार बट्टा सात आएगा, ओके, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन करेंगे, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा आपको, यदि ए की मासिक आय बी की मासिक आय से चालीस परसेंट अधिक हो तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है, इसमें इसके लिए ये फार्मूला यूज़ करेंगे, ओके, इसको नोट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है चौथा, एक घनाभ आकार कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, घनाभ, ठीक है, ऐसे कुछ, तो दस पर क्रमशः दस परसेंट, बीस परसेंट और पचास परसेंट की वृद्धि की जाती है, उसके आयतन में होने वाले प्रतिशत वृद्धि याद कीजिए, ठीक है, घनाभ की बात कर रहा है। तो दोस्तों इसके लिए भी एक फार्मूला होता है बहुत ही आसान, जब भी आपको कोई परसेंटेज में लगातार दे दे ऐसा लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई, तो उसके लिए ऐसे करेंगे। हम्म, देखिए उसके लिए फार्मूला होता है A plus B, okay, plus A गुणे बी अपन सौ। आप लोग इस पर बहुत ही क्वेश्चन किए होंगे, इस फार्मूले का यूज बहुत जगह होता है, ठीक है। तो देखिए ए के जगह आप क्या रखिए, बीस रख दीजिए। ए की जगह क्या रखिए आप, दस रखिए, दस है ना, बी की जगह बीस रखिए, ठीक है। तो ऐसे करेंगे, देखिए पहले इसको इसको रख लीजिए, जो भी आएगा उसके साथ इसको और उसको और इसको रख लीजिएगा, ओके। चलिए देखिए करते हैं यहाँ से, ए की जगह पहले दस, फिर बी की जगह बीस, फिर ए की जगह यहाँ दस है, ये बीस है, ये बट्टा सौ, जीरो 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 कट गया, दो दस बीस बीस तीस, तीस दो बत्तीस, यानी कि बत्तीस आया। अब देखिए बत्तीस को लीजिए और फिर पचास को लीजिए, ठीक है, फिर इस फार्मूले में पुट कर दीजिए, ओके। तो यहाँ पे बत्तीस रखिए, यहाँ पे पचास रखिए, तो बत्तीस प्लस पचास प्लस बत्तीस प्लस पचास बट्टा सौ, ठीक है। अब देखिए जीरो, यहाँ पे बत्तीस और पचास जब ऐड करेंगे, मल्टीप्लाई है ये, तो जीरो जीरो कट गया एक जीरो से, फिर पाँच दूनी का दस, दो सोलह दूनी का बत्तीस, ठीक है। अब देखिए बत्तीस पचास और सोलह ऐड करेंगे तो आएगा आपका नाइन्टी एट, यानी कि नाइन्टी एट परसेंट। तो कितने परसेंट की वृद्धि हो रही है, नाइन्टी एट परसेंट की, ओके, ऑप्शन नंबर सी सही है। तो ऐसे करेंगे, इस फार्मूले का दो बार यूज करेंगे, एक बार तो इन दोनों पे करेंगे, जो आएगा बत्तीस आ रहा है ना यहाँ पे, जो आएगा बत्तीस, उसके बाद इसका और इसका, इन दोनों का करेंगे, इसी फार्मूले में पुट करेंगे, क्या आ जाएगा नाइन्टी एट परसेंट। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला क्वेश्चन है पांचवा, किस किस अनुपात में 25 परसेंट अल्कोहल को 50 परसेंट अल्कोहल में मिलाया जाए कि मिश्रण 40 परसेंट अल्कोहल हो जाए। ठीक है, 25 परसेंट और 50 परसेंट। देखिए ऐसे केस में आप ऐसे कर सकते हैं, इस पच्चीस परसेंट इधर, पचास परसेंट इधर, कितना मिलाने पर चालीस परसेंट अल्कोहल हो जाए। तो यहाँ पे इससे इसमें माइनस कर दीजिए, इसमें इससे माइनस कर दीजिए। ओके, तो पचास में चालीस माइनस करेंगे आपका आएगा दस। ओके, और पच्चीस में से चालीस करेंगे तो आएगा आपका पंद्रह, पंद्रह। ठीक है, तो दस बट्टा पंद्रह, तीन कितना आएगा, पाँच दूनी का दस, पाँच तीन पंद्रह, दो संबंध है तीन के अनुपात में, दो संबंध है तीन के अनुपात में, बस ऑप्शन नंबर सी सही है। तो ऐसे ही क्वेश्चन आएगा दोस्तों। देखिए ये भी है क्वेश्चन जो है, ये 2015 का क्वेश्चन है, यूपी पीसीएस का। ठीक है, यूपी पीसीएस का है। ओके, तो दोस्तों आपको अगर क्वेश्चन अच्छा लगे और आपको समझ में आए तो आप वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आपका जो भी ग्रुप हो दोस्तों, फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, जहाँ भी, हर जगह शेयर कर दीजिए। ओके दोस्तों, और एक और सूचना, मैं ट्वेल्थ की भी क्लास और हाई स्कूल भी क्लास इस पे लेता हूँ। ठीक है, तो उसका भी वीडियो अपलोड है, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। तो आपका जो भी छोटा भाई हो या दोस्त हो, जो भी हो, उनसे आप उनको बताइए और उनको शेयर करिए। ओके, चलिए, thank you.